उदाहरण 11 यदि तेरह के तीन लगातार गुणजों का योग 390 है तो उन्हें ज्ञात कीजिए। हम उदाहरण 11 का हल देखेंगे। इसमें प्रश्न में यह कहा गया है कि तेरह के तीन लगातार गुणजों का योग 390 है। तो सबसे पहले हम तेरह का पहला गुणज यदि लें तो उसका कोई गुणज क्या होगा? तेरह एक्स। तेरह का अगला गुणज यदि हमें लेना है तो तेरह एक्स में वह तेरह इकाई अधिक होगा, यानी कि तेरह एक्स धन तेरह। इसका अगला गुणज तेरह एक्स धन तेरह में फिर तेरह इकाई अधिक, यानी कि तेरह एक्स धन छब्बीस। इस प्रकार हमें तेरह के जो तीन लगातार गुणज हैं वो ये ले सकते हैं। इसको हम थोड़ा और इस प्रकार में ले लें तो मिलेगा तेरह। यहाँ देखिए दूसरे पद में तेरह जो है वो उभयनिष्ठ है, तो हम इसको लिख सकते हैं तेरह गुणित एक्स धन एक। इस पद में देखेंगे फिर तेरह उभयनिष्ठ निकल सकता है और हमें मिलेगा तेरह गुणित एक्स धन दो। इसके बाद प्रश्नानुसार हमारे पास एक संबंध है कि इन तीनों गुणजों का जो योग है वो कितना है? 390। तो चलिए हम इन तीनों गुणजों को तेरह के जो गुणज दिए गए हैं इनको जोड़ लेते हैं और इससे हमें मिलेगा कितना? 390 प्रश्नानुसार। अब इसे पुनः हल करें तो आप देखेंगे कि हमें कोष्टकों को इसको खोलना होगा। तेरह एक्स धन तेरह दूनी कितना हो गया? छब्बीस, और यहाँ मिल गया तीन सौ नब्बे। यदि हमें x का मान मिल जाए तो हम तेरह के इन गुणजों को ढूंढ सकते हैं, इनका मान निकाल सकते हैं। यहाँ देखिए इस समीकरण को हल करने के लिए समान पदों को हमको जोड़ना होगा। तो तेरह एक्स कितनी बार है हमारे पास? एक, दो और तीन बार, यानी कि ये हो गया कुल उनचालीस एक्स और ये तेरह और ये छब्बीस, इसको जब जोड़ेंगे तो फिर से हमको मिलेगा उनचालीस, बराबर में है तीन सौ नब्बे। चलिए आगे हल करते हैं। जो पिछला पद हमें वो मिल, मिला था वह है उनचालीस एक्स धन उनचालीस बराबर तीन सौ नब्बे। इसे हल करने के लिए हम अगले पद में लिखेंगे, ये जो उनचालीस है इसका पक्षांतर हो जाएगा और हमको मिलेगा तीन सौ नब्बे ऋण उनचालीस, यानी कि इसे जब हम हल करेंगे तो हमको यहाँ मिल जाएगा तीन सौ इक्यावन।
अब x के मान के लिए हम इसे हल करेंगे तो हमें मिलेगा तीन सौ इक्यावन बटे उनचालीस। पहले तीन से इसे सरल कर लें तो हमें मिलेगा यहाँ तीन एकम तीन तीन तिया नौ और यहाँ पर तीन एकम तीन तीन एकम तीन तीन सत्ते इक्कीस। अब आप देखिए ये तेरह के पहाड़े से सीधा सीधा कट रहा है। तेरह एकम तेरह तेरह निया एक सौ सत्रह, यानी x का मान मिल गया हमको नौ। तो x बराबर नौ हमें प्राप्त हुआ है। इसकी सहायता से अब हम तेरह के तीनों जो गुणज हैं, लगातार गुणज, उनको प्राप्त कर सकते हैं। चलिए आगे हल करते हैं। हमें प्राप्त हुआ था x का मान नौ और तेरह के जो तीन लगातार गुणज हमने लिए हैं वो है तेरह एक्स, तेरह गुणित एक्स धन एक और तेरह गुणित एक्स धन दो। तो x का मान रख के हम इन तीनों को निकाल लेते हैं। तेरह गुणित नौ, यानी कि हमें यहाँ पर कितना मिलेगा जब हम पहला गुणज निकाल रहे हैं तो तेरह निया एक सौ सत्रह। दूसरा गुणज जब हम निकालेंगे तो तेरह गुणित एक्स धन एक, इसका मतलब हुआ तेरह गुणित नौ धन एक, यानी कि तेरह गुणित दस, और इसका मान हो गया आपका एक सौ तीस। तीसरा गुणा जब हम निकालेंगे तो वो कितना मिलेगा, तेरह गुणित एक्स धन दो, यानी तेरह गुणित आपका हो गया नौ धन दो, इसका मतलब तेरह गुणित ग्यारह, और ये हो गया आपका एक सौ तिरालीस। यानी कि तीन लगातार गुणज जिनका जोड़ 390 है वो होंगे, पहला हो गया 117, दूसरा हुआ 130 और तीसरा हुआ एक सौ तिरालीस। तो हमें यही अभिष्ट हल प्राप्त हुआ।